अच्छा आज की कख्षा सुरू करें हाँ सर प्लीज सर आपके सिलिबस में हिंदी का जो चौथा पेपर है उसका नाम है कथा साहित्य और कथा साहित्य में इसके दो भाग उन्होंने किये हैं उपन्यास और कहानी के उपन्यास में दो उपन्यास लगाए गये हैं गोदान जो की प्रेमचंद का उपन्यास है और राग दरवारी जो स्रीलाल सुकल का उपन्यास है और कहानियां उन्होंने आठ लगाई है तो आठ कहानियों को हम दो कक्षा में पढ़ेंगे और दो उपन्यासों को चार कक्षा में पढ़ेंगे यानि कि एक कक्षा में दो कहानियों पर बात करेंगे और उपन्यास को एक उपन्यास पर दो कक्षा यानि कि चार ये तो आठ अगर क्लास आपके साथ होते तो हम जड़ा ठीक से बात कर पाते लेकिन हमारे पास कुल चार कक्षाएं हैं करथा साहित पर तो हम एक कक्षा गोदान पर एक राग दरबारी पर दो और दो कक्षा में कहानियों पर बात करेंगे तो आज मैं आप से बात करना चाहता हूँ प्रेम चंद के मस्हूर उपन्यास गोदान पर सबसे पहले गोदान के सीरसक पर थोड़ी सी बात करेंगे गोदान जो उपन्यास है उस पर हिंदी और उर्दू दोनु के लोग क्लेम करते हैं दावा करते हैं यह उपन्यास मूल रूप से हिंदी वाले कहते हैं कि हिंदी में लिखा गया उर्दू के लोगों का कहना है कि ये गोदान के नाम से उर्दू में लिखा गया चोकि प्रेम चंद के बारे में ये मस्हूर है कि वो सुरू में उर्दू में लिखते थे और बाद में फिर उन्होंने उर्दू से हिंदी में उसका खुद ही अनवाद किया और जब हिंदी में लिखते लिखते उनकी आदत बन गई तो फिर उन्होंने सिधे हिंदी में ही लिखना शुरू किया लेकिन प्रेमचंद एक ऐसे उपन्यासकार है, एक ऐसे कथाकार है, जिनके उपर हिंदी और उर्दू दोनों का दावा है तो इसलिए प्रेमचंद के उपन्यास गोदान पर जब हम बात कर रहे हैं, तो मुझे जरूरी लगा कि मैं आपको गोदान और गोदान, ये दोनों बातें आपको बताओं, तो ये आप ध्यान में रखे हैं, जब भी उर्दू वाले गोदान कहें, तो आप ये न समझें कि उ उनको नहीं मालूम है, या उनका उचारन खराब है, इसलिए वो गोदान को गोदान क्यों कह रहे हैं, ठीक है, इसके सीरसक से एक बात तो क्लियर हो गई, कि इस उपर न्यास का जो सीरसक गोदान है, वो दरसल हिंदू धर्म की जो आस्था का प्रस्ण है, कि मोक्ष के प्रत्यो लोक में अगर गाय का दान करेंगे, तो मरने के बाद, एक आख्यान है कि मरने के बाद जो मरतात्माएं हैं, उनको जो वैतर्मी नाम की एक नदी है, उसको पार करके तब उस पार जाना होता है, और उस पार में तब जाकर के ते होता है, उसका हिसाब किताब जो ह वो रखते हैं चित्रगुप्त जी और चित्रगुप्त लोगों का वही खाता निकाल करके बताते हैं कि इनको स्वर्ग भेजा जाए कि नरक भेजा जाए और नरक भेजा जाए तो कौन सी सजा दी जाए वगरा वगरा तो उसी से गोदान के आख्यान से ये चुड़ा हुआ उपन्यास है यह जो उपन्यास है, इसका जो प्रकासन है 1936 इस भी में, बंबई में, जिसका नाम अब मुंबई हो गया है लेकिन प्रेमचंद के समय में बंबई ही था तो इसलिए हम बंबई ही बारबार कहेंगे 1936 में हिंदी ग्रंथ रतनाकर कार्याले ये प्रकासंद का नाम था फब्लिसर का और उन्होंने इस उपन्यास को 1936 में चापा था याद रखिए यही वो साल है जिस साल प्रेमचंद का निधन हुआ यही वो साल है जिस साल उन्होंने कफन नाम के कहनी लिखी यही वो साल है जब लखनव में प्रकतिसील लेखक संग की स्थापना का सम्मेलन हुआ था प्रेम चंदुस में गए थे तो 1936 कई मामलों में महत्तोपूर्ण साल है गोदान में भारतिय ग्राम समाज और उसका जो परिवेश है उसका बहुत सजीव चित्रन किया गया है और जो करसी संस्कृति है जो खेती वारी है किसानों की जो समस्याएं है वो इसके मुख्य केंद्र में है और उसके केंद्र में होने के कारण किसानों को उपज हो चाहे नहों जमीनदार को लगान समय पर देना है उसकी जो फसल होती है उसकी उचित कीमत पाने के लिए किसान को किस तरह से संघर्स करना परता है और किसान की महनत को हरप जाने के लिए कैसे कैसे बिचोली कैसे कैसे मिडल में तयार है उसका वर्नन है उसमें एक बसूर का जिक्राता है बसूर कहते हैं बास खरीदने वाले को इसमें इसोपन्यास में मैं बसूर से मुझे यादा है कि एक बात मैं और बताता चलूं साथ में चुकि इसकी कहानी जो है वो बनारस अबध और भुजपूरी का इलाका है होरी जब वहां के सब्दों का परियोग करता है बनारस और इसके आसपास के अलाकों का तो वो तो इसमें कुछ-कुछ लोग भासाओं के सब्द आए ही है जो उसका लड़का है होरी का गोबर वो जब लखनव जाता है कमाने के लिए तो उसमें लखनव का भी सजीव चित्रन इसमें आता है तो वहां की भी कुछ भासाओं इसमें आपको जैसे मुदा जैसे धेला अब ये सब्द जो है धेला उस समय एक प्रकार का कौईन था एक प्रकार की मुद्रा थी दान, चाबल, दाल जो किसान उगाते हैं या गन्ना, सुगर केन सिर्फ इसी से किसान की जो आर्थिक एस्थिति है या गुजर बवसर है सालो भर का वो नहीं चल पाता है तो उसको अतिरिक्त चीजों पर ध्यान देना पड़ता है तो ये सब जो समस्याएं हैं वो केंद्र में है अलावा इसके इस उपन्यास में एक दूसरी कहानी भी पैरलल चलती है और वो कहानी है शहरी जीवन की जिस सहरी जीवन में मिस्टर मेहता हैं मालती है खन्ना है राय साहब है तो उसमें सहरी जीवन की ठाकुर अमरपाल सिंग है तो ये जो सहरी जीवन की कथा है और सहरी जीवन का जो उस समय का अंतरदुन्द है जो सूर्शन का चक्र है जो उसकी सूच समझ है तो उसको भी प्रेमचंद साथ में लेके चल रहे हैं इसलिए सिर्फ ये कह देना कि गोदान ग्रामिन जीवन का या करसी संस्कृति का महाक है या इसमें सिर्फ गाउं का जीवन है मेरे ख्याल से इसकी पूर्णता को टोटलिटी को व्यक्त नहीं करता है हिंदी में गोदान को इस रूप में भी देखा जाये कि गोदान के जो नायक और नायका होरी और धनिया है उसके परिवार के रूप में हम भारत की एक जीव और साकार पाते हैं ऐसी संस्कृति जो अब समाप्त हो रही है या समझ लीजे कि समाप्त हो रही है मतलब हो गई है काफी हद तक फिर भी इसमें भारत की जो मिट्टी है जो गाउं के खुस्बू है वो बची हुई है प्रेम चंद की उपन्यास कला की एक बड़ी खासियत ये है कि प्रेम चंद की कहानियां हो या उपन्यास धीरे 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 लिखते हुए छपते हुए आखिर में जाकर के वो अपने कला के चरम पर पहुँचते है तो कला के चरम पर जो आखिर में पहुँचते हैं और ये उनका आखिर का उपन्यास है इसके बाद मुनों ने मंगल सूत्र लिखा लेकिन वो पूरा नहीं कर पाए अधूरा है उपन्यास तो इसलिए इस उपन्यास में उनकी जो कला है वो अपने चरम पर पहुँची है और गोदान में भारतिय किसान का जो संपूर्ण जीवन है उसकी आकांच्छा उसकी निरासा उसकी धर्म भीरुता भारत परायंता यनि की भारत से प्रेम देश से प्रेम ये तमाम चीजें उसमें आई है और जो किसान की बिवसी है उसका भी बर्नन है जब सुरू में ही धनिया जो है ठाकुरा मरपाल सिंग जो जमीनदार है उसके यहां होरी जा रहा है और उसका चित्रण है तो उसके सोशन को लेकर के धनिया सवाल करती है तो होरी कहता है कि जिस पैर के नीचे अपनी गर्दन दबी हुई हो उस पैर को सहलाने में ही भलाई है यानि एक विवस्ता का भी वर्मन है कि अगर हम उस पैर को नहीं सहलाते हैं तो वो दबा देगा हमारी गर्दन को दबा देगा तो हम मस्ट हो जाएंगे और इसके साथ साथ मरजाद की जो जूटी भावना है मरजाद मतलब यह है जो सामाजिक इज्जत है किसान की जो मरजाद है वो किसान बनने में है और उस किसान बनाए रखने में अपने को जो उसका संघर्स है बनाए रखने में वो भी बड़ा दारून है कि आपको खेत में काम करते हैं सब परिवार मिल के और पूरे साल भर का खाना आपको नहीं निकल पाता है वो या तो जमीनदार को लगान देने में चला जाता है उसके बाद उनके जो जमीनदार के कारकून यानि के जो उनके स्टाफ हैं, कर्मचारी हैं वो ले जाते हैं नजराने के नाम पे, रिस्वत के नाम पे, और फिर जो कर्ज हो जाता है बेटी की ब्याह में या और किसी फंक्शन में उसमें वो भी दिखाया गया है, तो उसमें एक सहुआइन है, जो कहती है कि मैं रुपए आने सूद लेती हूँ, तो रुपए में और कई वार कहती है, मैं रुपए में चार आने सूद लेती हूँ, तो बात में फिर उन्होंने महाजनी सभ्यता पर लेक भी लिखा था, तो आज हिसाब से देखिए, तो रुपए का मतलब कि सो रुप, अगर आप एक रुपए मान लीजे, और उसको एक यानि पच्छीस पैसा, तो सो रुपए में पच्छीस रुपए सूद लेते हैं, यानि आपने किसी से 100 रुपए एक महने के लिए उधार ला, तो आपको 125 रुपए उसके चुपाने होंगे, पच्छीस रुपए सूद के, इस हिसाब से देखिए, कितना महंगा है गि physicians और परसेंट yearly है, यानि आप 100 रोपय किसी से loan पर बेंक से लेते है home loan तो आपको एक वरस में 107 रोपय उसके चुकाने होंगे और यहाँ पर एक महिने में ही 100 रोपय गिए 125 रोपय चुकाने होंगे तो इससे पता चलता है कि सूध भी, यानि interest भी कितना ज्यादा देना परता था और इसलिए जो कोई भी किसान एक बार किसी से कर्ज ले लेता था किसी महाजन से तो वो फिर उस कर्ज के जाल से उबर नहीं पाता था इसका भी वर्नन है कि होरी भी इस चक्र में फस्ता है और उबर नहीं पाता है इसका सुबूत ये है, कि होरी जब पंडित मातादीन से, दातादीन से, मातादीन उनका बेटा था, दातादीन से कर्ज लेता है, तो अपने ही खेत में, यानि अपना खेत जो है, वो पंडित दातादीन के पास गिर भी लगता है, और अपने ही खेत में मजदूर बन जाता है और जब वो एक यदनी सुगर खेन उस खेत में बोता है तो वही दाता दिन होरी का खेत होरी मजदूर बना हुआ और उसके उपर सासन चला रहा है उसको डाटता फट कारता है कि ठीक से काम करो ये करो पोकर तो उसमें एक दुलारी सहुआइन है दुलारी सहुआइन से भी करज लेते हैं और दुलारी सहुआइन के भी करज के रेट को आप उसमें देखेंगे तो आपको आश्चरी होगा कि उस समय इसके पास भी जरा सा पैसा हो जाता है और वो सूद ब्याज पर पैसा लगाता है औ तो इसमें ये जो चीज़े हैं कि सिर्फ किसान के समस्या लगान देना और जमीनदार का प्रतारना सहना ही नहीं है उसमें रिंग रस्तता जो है कर्ज में डूबा हुआ तिल तिल कर मरता हुआ जो भारतिय समाज का जो बोन है मेरुदंड है किसान वो बहुत सिथल और जरजर हो जाता है और सहर की जब वो कथा कहते हैं तो सहर की कथा में दिखाया है कि सहर में चहल पहल है चका चौंद है लेकिन इन लोगों ने किस तरह से गाओं की जो अच्छी चीजये हैं उस को जैसे आस्मान में बादल सूरज की रोसनी को ढख लेते हैं उसी तरह से गाओं की अच्छाइयों को ढख लिया है और उसमें कौन-कौन सामी भी नहीं जमीन और उसके साथ सामिल हैं डॉक्टर पॉलिटिकल लीडर और राजा के स्टाफ ये सब कैसे जूंक बन करके गाउं के किसान का सोसन कर रहे हैं और गाउं के जो महाजन है जो प्रोहित है वो लोग उसकी सहायता कर रहे हैं गुदान में ये सभी चीज़ों को उन्होंने बहुत बारी की से दिखाया है और इसलिए जो बीसवी सताब्दी का यानि की ट्विंटिएथ सेंचुरी का जो तीसरा दसक है और चौथा दसक है थर्ड और फोर्थ जो डिकेड है उस डिकेड के भारत का ऐसा सजीव चित्रन ऐसा जीवन तबरनन आपको किसी उपन्यास में नहीं मिलता है पूरे जीवन का जो ब्यंग है जो बिनोध है जो कसक है और बेदना है यह सभी चीज़ें उसमें आया है जैसे पहले ही उपन्यास में यह पहले ही चेप्टर में यह संकेत मिल जाता है उदारन के लिए होरी एक खास तरह का कुरता होता है जो इधर उत्तर प्रदे का नाम पहरे कुरते के बारे में बता देता हूं कुरते कही तरह के बनते हैं आप जानते हैं कहीं कॉलर वाले कुरते कहीं बिना कॉलर वाले कुरते कहीं हाथ में जो हमारा कलाई है उसके पास ठीले ढाले कहीं टाइट कहीं बटन वाले तरह तरह क्या है एक कुरता होता है इसका प्रिम्चंद नहीं है बर्वन किया है, वो हाफ होता है, यानि पूरे बाख कर नहीं होता है, और उसमें बटन की जग़ा रसी लगे होते हैं जो से बांध देते हैं उसको, ये आपको बरज के इलाके में, गुजरात में कहीं कहीं मिलेगा, इसको कहते हैं मिरजई, तो मिरजई को पहनने के बाद वो उसकी पतनी है, क्या नाम होरी की पतनी, धनिया, वो कहती कि बड़े बन ठन के चले हो, जैसे कि ससुराल चले हो, तो साथे पर पाठे बन रहे हो, साथे पर पाठा एक महाबरा है, यानि कि जब आदमी साथ साल का हो जाए, तो उसका मतलब है साथा और पाठा कहते हैं, जो जबान बकरा होता है, यानि तुम साथ साल के हो गए तो जबान दिखने की कोशिश तक है, तो उसमें इस मजाग के बाद, अगला जो संबाद है, जो डेलोग है, वो तुरत आता है, कि इस उपन्यास में आपको तो उसकी पहली जो पहले चेप्टर में उसका अंत मिल जाता है, वो कहता है होरी, कि नहीं धनिया, हम तो साथे पर पाठे क्या होंगे, हम तो साथ से पहले ही गुजर जाएंगे, यानि हम उतना समय तक जीवित नहीं रहेंगे, और यह होता भी है, उतने समय तक वो जीवित नहीं रहता है, और पहले ही गुजर जाता है, इत्रफाक से, यह इस उपन्यास की ही सचाई नहीं है, यह प्रेमचंद के जीवन की भी सचाई है, प्रेमचंद भी मात्र 56 साल की उम्र में इस दुनिया से गुजर गए, और प्रेमचंद को भी साथ साल होने का मौका नहीं मिला, यानि वो जो इस उपन्यास का लेखाक है, वो खुद भी साथ का, वो नहीं पाया, साथे पर पाठा नहीं हो पाया, तो ये है, प्रेमचंद में एक स्थान पर लिखा है, कि उपन्यास में आपकी कलम में जितनी सक्ती हो, अपना जोड दिखाईए, राजनिती पर तर्क कीजिए, किसी महफिल के बर्नन में दस-वीश प्रिस्ट लिख डालिए, कोई दोशन नहीं है, कहानी में ये नहीं है, क क्योंकि कहानी को आपको कम में कहना पड़ता है, उपन्यास में आपके पास ये अवकास होता है, क्योंकि उपन्यास जो है, उसमें परिस्ट की और उसकी कोई संख्या इस तरह से बंदिश नहीं है, ज्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, प्रेम चंद के इस उपन्यास को लेकर के कई आलोचकों ने बहुत सी बात में कही हैं कि निमारे में जीवन जो गाओं का है वो ये उपन्यास प्रस्थित करता है पर मैं जाने से पहले उस डिटेल में इस उपन्यास की सुरवात से कुछ ऐसी चीज़ें मैं आपको बताना चाह रहा हूं जैसा मैंने भासा को और लोकल जो वहां के सब्दावली है जो स्थानिय सब्दावली है उसको लेकर के बात की थी तो वो मैं आपको बता रहा हूं उपन्यास सुरू होता है भोरी राम ने दोनों बैलों को सानी पानी देकर अपनी स्थी धन्या से कहा गोवर को उख गोडने भेज देगा अब ये देखिए गोडना सब्द का है गोडना कहते हैं कि जो जो लोग जो बच्चे आपके क्लास के जो स्टुडेंट गन्मी की खेती कैसे करते हैं सुगर केंपी उससे दुरे सुदे नहीं सुछना भी होगी गन्ना को क्या करते हैं कि उसको छोटे छोटे तुकड़ों में काट लेकिंगे चोटे तुकड़ों से मतलब है कि कम से कम एक फिट देर फिट का तुकड़ा हो और एक देर फिट के तुकड़े को काट करके उसको जैसे कि एक लाइन में फिट में मान लिजे कि चालीस फिट फिट लंबा फेत हो तो चालीस फिट लंबा बिलकुल रसी से खीच के या अंदाजे से एकड़म सीधे लाइन में कम से कम आधा फिट 6 चोड़ा जो है पुदाल से या आजब तो ट्रेक्टर से भी करते हैं उसमें गड़ा सा होते चले जाएंगे और उसके गड़े के बीच म जो गन्ये का टुकड़ा कट्टा हुआ है वो डालते जाएंगे और उसकी जो मित्ती है उस से उसको धत देने इसको कहते हैं उख गोरणा तो यह उख गोरणा जो है यही पार्मिंग कोष्टी है तो वही अपनी इस्तरी से अपनी इस्तरी से अपने बेटे के लिए को तो तू जरामेरी लाठी दे दे। धनिया के दोनों हाथ गोवर से भरे थे उखले पाथ कर आई थी बोले अरे कुछ रस पानी तो कर लो ऐसी जल्दी क्या है। इस गोवर हैं। उससे उपले बना रही थी। उपले कहते हैं जिसको एंगली में काउड डंट केक कहते हैं. ज़र जलावन के काम आता है। उसको गोवर को मिला करके उसमें ज्चरा सा भूसा होगरैं और उसको छोटे-चोटे केक के रूप में आग में वो आग कहने है। जूप न शुका ले जा पिर वह आग जलाने के काम, जला बन के काम उसके लेड़े हैं और धनिया कह रही है, जी रस पानी कर लो, ये रस पानी क्या है रस पानी में भी देखिए, कोई सामान ने सा वाग्क लगता है लेकिन उसमें पूल सरस्थ की दिखी है रस पानी का मतलब ये है कि जब आप पूरब में जाएंगे जो ये इलाका ये से लाकित की इतानी है तो कोई अगर आपके घर में महमान तो बड़ी चीज़ है अगर कोई अजनबी यात्री, मुसाफिर, पैसेंजर जो उस रास्ते से पैदल जा रहा है उस तो लोग ज्यादा क्लास का आद्मी रख नहीं सकता था कि घोरे को रखेगा तो उसको खिलाएगा क्या औसकी सिमारदारी को उन करेगा हाथी को रखेगा तो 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 तुमा खाना कहां से लाएगा तो ज्यादा तर लोग पैदल है चलने वाले मुसाफिरों को भी जब पानी देते फिकिने के तो सिर्फ पानी नहीं देते थे जरा साव उसमें कुछ मीठा यानि जरा गुर का तुकड़ा सक्कर घूल के पानी ने वो दिया या कोई इल्गम ताजा जो सुगर केम है उससे रस निकाल करके वो भी देता था तो इसको कहते हैं रस पानी कर लो ये कह रही है अपने पती से धन्या इसमें देखे ये भी पूरी सस्कृती आ गई अब कह रहे हैं होरी कि होरी ने अपने जुर्यों से भरे हुए मात्य को सिकोर कर कहा कुझे रस पानी की पड़ी हुई है मुझे यह चिंता है कि अबेर हो गई तो मालिक से भित ना हो हलो कोई कुछ कह रहा है क्या अच्छा ओके एक चीज बता दीजिए सब लोग आवाज तो ठीक से आ रही है ना जी आ रही है ठीक है ठीक है अब इसमें देखिए एक सब आया है इस वाक्त में अबेर अबेर हो गई तो मालिक से में वेटना kalo का मतलब है ज्यादा देर ज्यादा समय經 ये तीऔर गौओं का सब्द हैं और पिर है कि अगर और असनान कुझा करने लगेंगे तो घंटे घंटों बैठे बीट जाएगा सनान सब्द है संस्कित का लेगि यहां पर लिखा है असनान अब असनान ही सब्द किसान कह सकता था तो उन्होंने इस चीज़ का भी ख्याल रखा पर इंचे लिए तो उसके बाद उसकी पत्ती धनिया कहती है कि किसी से तो कहती हूँ तो भी कुछ जल्पान कर लो आज न जाओगे तो कौन हरज होगा अब ही परसों तो गए थे तो हरज सब्द जो है जो अर्दू का सब्द हर्ज उसका एक रूप है और इसमें है कि अब ही परसों तो गए थे यानि मतलब एकी दिन हुआ है तो फिर वो कहते है क्या कि तू जो बात नहीं समझती उसमें चान क्यों औराती है भाई लाथी दे दे और अपना काम दे दे ते या इसी मिलने जुलने का परसाद है अब तक जान बची हुई है नहीं कहीं पता ना लगता कि किधर गए गौँ में इतने आजमी तो हैं किस पर बेदखली नहीं आई किस पर पुर्की नहीं आई जब दूसरे पाउं के तले अपनी गड़दन दरी ही हो तो उन पाउं को सहलाने में ही कुसल है अब यह हमने पहले ही कहा अब धानिया क्या है जो उसकी पत्री है इनसाफ पसंद तो है सही बात तो कह सकती है लेकिन सही बात अगर आप आज भी किसी को कहें तो उसको पसंद नहीं आता है अगर आप किसी को कोई बात ब्लंकली कह दे सिधे सिधे मूँ के कह दे तो आप जानते है कि उसका असर क्या होता है फिर्ण चंद में इसी लिए लिखा है कि धनिया इतनी जवार पुसल नहीं थी उसका विचार था कि हमने जमींदार के कित जोते हैं तो वो अपना लगा नहीं तो लेगा उसकी खुशामत क्यों करें उसके तलबे क्यों सहलाएं तो ये वो एक इनसाफ की बात करती है लेकिं असल बात ये है कि अगर आप सिर्फ लगान और इनसाफ की बात करेंगे तो जमींदार आप ही को चुप पित देगा होती करने के लिए उसको कोई और लिल जाएगा उसको दे देगा जो उसकी खुसामद करेगा तो जो उसकी खुसामद भी करेगा लगान भी देगा वो उसको इसलिए देगा कि आपको सिर्फ लगान दे रहते खुसामद नहीं कर रहे और उसको खुसामद जो चाहिए कि तो उसका उससे जो इगो है उससाटिसफाइड होता है तो उस समय का किसान अपने तमाम भोलेपन के बावजूर अपने تمम अच्छाईआं बुराईएं का पुझ रहने के बावजूर इस बास के जानता था कि क्या करने से क्या असर होगा और क्या नहीं करने से क्या असर होगा तो फिर्म चंग में इसलिए लिखा है कि वो बताते हैं कि चुपी खोरी बिलता जुलता रहा है जमीनदाश से इसलिए उसको खेट से बेदखल नहीं किया गया उर्दू का सब्द है बेदखल बेदखल मतलब जो दखल है जो उसके पजेसं में है उसको च्छीना नहीं कुर्की नहीं आई कुर्की सब्द यह है कि कानून में जब कोई लगान न दे पाए जब लेंड का जो टेक्स है वो नहीं दे पाए तो उनकी जो प्रापर्टी है जो घर है उसके जो सामान है उसको निकाल करके ले जाते हैं जैएक हाल्ड कॉर्की तो वो दूसरे किसानों कि यहां हुआ होँआ हुआ किसलिये नहीं हुआ क्योंकि होरी जो है जबहार कुसल आदमी है और उन्होंने लिखा है कि मिलने जुलने का ही परसाद है परसाद मतलब उसका प्रभाव है उसका आउटपुट है एक गोडान जी सब्सक्राइब करें जान सकता हूं कि अब क्या सब्सक्राइब आपका जो चोथे पीपर है उस चोथे पीपर का नाब है कता साहित में उसके दो भाग है उपन्यास और कहानी तो जो पहला उपन्यास है गोडान उस पर बात कर रहे हैं आचा थैंक यू सो मुच सर्थ इस इडिट क्लियर इस सर्थ थैंक यू सो मुच ऑथ ऐसा है कुर्की का अर्थ यह है कि जैसे आज भी पुलिस किसी अपराधी को पकड़ने के लिए दविस देती है या उस पे छापा मारी करती है वो पकड़ में नहीं आता है तो उसके उपर प्रेसर बनाने के लिए यह करती है कि उसका जो घर है उसके घर से सारा सामान निकाल करके पुलिस वाले ले जाते हैं और उसके घर में तला लगा देते हैं और उसको सील कर देते हैं तो उसके जो घर के लोग हैं वो कहां जाएंगे नहीं जाएंगे यह समस्या तो होई गई और उसको उसके प्रॉपर्टी से बेद अखल कर दिया है तो यह जो प्रोसेस है इसको कुर्की कहते है क्लियर हो गया? तर्णिवल जी, तर्णिवल ठीक है प्रेमचंद के ही समय के एक उपन्यासकार बहुत मसूर उपन्यासकार हुए जिनका नाम है जनेंद्र कुमार आप सब जानते हैं जनेंद्र कुमार को उनके उपन्यास से जनेंद्र कुमार ने प्रेमचंद के इस उपन्यास पर टिपणी करते हुए लिखा कि प्रेमचंद का गोदान यदी मैं लिखता तो उन्होंने लिखा है कि बहुत सी बात हैं उन्होंने लिखी यह उनके मतलब निबंद का सीर सकी है और उन्होंने लिखा है कि प्रेमचंद के सामने जेनेंदर थे और उनसे प्रेमचंद से मिले भी थे तो उन्होंने लिखा है कि प्रेम चंद कई बार कथानक के विस्तार का लोब संबरन नहीं कर पाते हैं यानि कि कथा को बढ़ाया जाए इस लोब को छोड़ नहीं पाते हैं संबरन कहते हैं छोड़ना या अपने को लिमिट में रखना इससे कथानक की कसावट धीली हो जाती है विस्तार होने पर भाव कम हो जाता है जन्यंद्र की राय ये है कि अगर मैं गोदान लिखता है तो इसमें इतने पृष्ठ नहीं होती यानि ये उपन्यास इतना मोटा नहीं होता और नहीं उसमें इतने सारे पात्र होते पात्रों की जो इतनी ज़्यादा संख्या है उससे जन्यंदर को थोड़ा आस्चर्य होता है उनका कहना है युमे महज दो-चार पात्रों से काम चला लेता गोदान में गाउं की कथा पर सहरी कथा के थुपे जाने की बात में उन्होंने की है और उन्होंने भासा मुहावरे बरना सेली पर तो मुग्द है यानि उनको अच्छा लगा है लेकिन उन्होंने लिखा है कि जनिंदर में कि जो सहरी कथा है जमिन्दार की, मिल मालिक की, मिस्टर खन्ना की, उसके बाद माल्ती की, मिस्टर महता की, ये सब नहीं होता अगर मैं लिखता कूँ प्रेमचंद के उपर रामिलास सर्मा ने दो किताब लिखी जो हिंदी की आलोचक हुए रामिलास सर्मा उनकी जो पहली किताब छपी उननीस सो इप्तालिस में सरस्वती प्रेश बनारत से उस किताब का नाम ही है प्रेमचंद जो रामिलास सर्मा की पहली आलोचना की किताब थी प्रेमचंद पर रामिलास सर्मा की दूसरी आलोचनात्मक जो पुस्तक है उसका नाम है प्रेमचंद और उनका युग यह किताब सन उननीस सो बावन में बावन मतलब 1952 उसमें प्रकासित हुई थी जहां तक वैचारी कस्तर की बात है तो दोनों किताब में रामिला सर्मा की भी सोच समुझ का जो दाइरा है उसका विकास है और उन्होंने बताया है कि जो गोदान की समस्या है वो जो में जो समस्या है वो समस्या दरसल लून की समस्या है रिन की समस्या है वो किसानों की समस्या नहीं है उन्होंने लिखा है कि जो खेती किसानी से जुड़ा हुआ सारा तंत्र है कि आपको बीज चाहिए खेत के लिए खाद चाहिए आपको खेती में जो भी चीज़ें यूज होती है उसके अलाबा कभी लड़की की सादी है कभी और घर में कोई function है तो उसके लिए आपको कर्ज लेना परता है यानि किसानों को कर्ज लेना परता है क्योंकि जो खेती है उससे सिर्फ इतना ही हो पाता है कि आदमी किसी तरह खा ले बस, लेकिन फंक्सन में तो पैसा चाहिए क्योंकि उसमें कपड़े खड़ी देंगे, उसमें फीस्ट होगा, उसमें खाना पिना होगा, महमान आएंगे, उसको देना लेना होगा, तो इतना पैसा कहां आएगा, तो इसके लिए फिर करज लेते है तो रामिला जी लिखते हैं कि गोदान में लोग भी करज और लोग भी करज लेते हैं पर जिस तरह होरी करज लेता है उस तरह कोई और नहीं लेता और इसमें ये भी है एक उन्होंने बर्णन किया है कि संयुक परिवार जो है जॉइंट फैंली वो तूट रही है और इसलिए वो कहते हैं कि गोदान के किसी पात्र को प्रेम चंद का रिप्रेजेंटेटिव नहीं कहा जा सकता है लेकिन अगर महता से होरी को जोड़ा जा सके तो जो ब्यक्ती बनेगा वो बहुत कुछ प्रेम चंद से मिलता जो लिखता होगा महता को उन्होंने यदि विचार दिये हैं तो होरी को बराबर परिस्रम करते रहने की दड़ इच्छा सकती इसलिए रामिलास सर्मा ने लिखा कि प्रेम चंद के साहित में निहित उपनिवेस बाद विरोधी चेतना को उन्होंने कहा कि ये उनके साहित में मوجود है तो इस उपन्यास के छपने के साथ ही जो आलोचक हैं उन्होंने अपनी अपनी राय जो है बहुत मजबूत तरीके से रखी और इस उपन्यास पर काफी कुछ लिखा भी गया है ऐसा नहीं है कि इस उपन्यास के बारे में कोई कहे कि प्रेम चंदता मुल्यांकन नहीं हुआ है या कम हुआ है मैं फिर से आपको उपन्यास पर ले जा रहा हूँ वोड़े दिल्चस्प वर्नन है और गौ की बाते हैं तो वह भी मैं कुछ आपको साथ में बताते हैं पर चल रहा हूँ धनिया परास्त होकर होरी की लाठी, मिर्जई, जूते, पगड़ी और तमाखू का बटवा लाकर सामने पटक दी तमाखू यानि पबैको बाकी आप समझी रहा है लाठी, मिर्जई मतलब कुर्ता, जूते, पगड़ी पगड़ी से एक फिर पूरे उस कल्चर की बात जो है आपको मैं बताता चलूँ कि आज कल मुसल्मानों को देखा होगा, टोपी पहने हुए, सरदारों को देखा होगा, पगड़ी पहने हुए लेकिन हिंदूों को अब लगभग नहीं के बराबर देखा होगा लेकिन अगर आप याद करिये पुराने समय को, तो पुराने समय में चाहे साउथ के हिंदू होँ, चाहे नौर्थ के हिंदू होँ, अपने सिर पर कोई न कोई पगड़ी जरूर मानते थे कपले का, जैसे आपने डॉक्टर राधा करिस्नन को देखा होगा, पगड़ी है सि नौर्थ में आईए, तो पंडित मदन मोहन मालविय का अगर आप चितर देखेंगे, तो मदन मोहन मालविय को भी आप देखेंगे कि वो पगड़ी पहनते हैं, अगर आप उस समय के और नेताओं को देखेंगे, उस समय के और लोगों को, तो किसी को भी आप बिना यदि के क्रीक था और एक जो कल्चर था उसका बेहसा था। इसलिए इसमें लिका है की होरी के सामने उसकी पत्नी शारी चीजों के साथ साथ पगरी भी लेकर आई? इतनी चीजें देख करके होरी जो है उसने आखें तरेर कर कहा, जरासा गुस्य से कहा कि क्या मुझे ससुराल जाना है जो इतनी पांचों पोसाक लाई है तो धनिया ने ला जाते हुए कहा कि ऐसे ही तो बड़े सजीले ज़वान हो कि साली सा रहजें तुम्हें देखकर रीज जाएंगी तो होरी ने फटी हुए मिरजई के बड़ी साथधानी से तह करके खाट पर रखते हुए का तो क्या समझती है मैं बुड़ा हो गया अभी तो चालीस भी नहीं हुए तो चालीस भी नहीं हुए इसको देखिए और फिर मैं आपको एक कुरूर यथार्थ बता रहा हूँ उसत आयू जो थी एवरेज एज जो इंडियन्स की थी उन दिनों वो यहीं 40-45 साल एवरेज एज थी इससे ज़्यादा लोग नहीं जी पाते थे यह तो बाद में जब विकास हुआ और विडिकल साइंस थोड़ा आगे बढ़ा तो लोग ज़्यादा थी पाए विवारेज एज ही था तो यह इस चीज को पूरे आप देखेंगे एक एक वाक में उस समय का इतिहास उस समय का उस समय की संस्क्रती वो है और होरी की जो बियता है उसको बताज़े है उपरन्यास का लकड़ी सम्हालता हुआ होरी बोला साथे तक पहुचने की नौबत ही ना आने पाएगी धनिया इसके पहले ही चल रेंगे जो मैंने आपको सुरू में कहा और यही हुआ प्रेमचंद भी साथ से पहले ही चले गए और यह जो बात कहा तो इससे उनकी पतनी के मन में क्या भाव आता है इसको लेकर के प्रेमचं कमपन सा डाल दिया था वह जैसे अपने नरित्व के संपुर्म तप और ब्रत से अपने पती को अभैदान दे रही थी उसके अंता करण से जैसे आसिरवादों का ब्यू सा निकल कर भुरी को अपने अंदर छिपाई लेता था विपन्दता के इस अथा सागर में सुहाग ही वह त्रन था जिसे पकड़े हुए वह सागर को पार कर रही थी सुहाग यानि की जो जिसके पती जीवित हों उसको सुभाग्यवती कहते हैं उसी का तद्भाव रूप है सुहाग तो उसके कारण जैनि अपने पती के जीवित होने और साथ होने के कारण ही वह इस संसार के जो दुख है जो तक्लीप है खेती में कुछ पैसा नहीं है महाजनों का आतंक है इन तमाम चीजों को वह पती के सहारे ही जहल रही थी और इसको पार किये जा रही थी तो इसलिए प्रेम चंद में लिखा है कि स्वहाग ही वह त्रन था त्रन मतलब घास का टुकड़ा एक जैसे कहते हैं डूबते को तिनके का साहरा एक तिनका और उससे वह संसार सागर को पार कर रही थी तो ये एक-एक वाक्ट में आपको उस समय की संस्कृती उस समय का पूरा इपिहास प्रेम चंद बताते चलते हैं अब फिर से आपको मैं इस पर और किसने लिखा है और उनकी क्या राय है वो भी थोड़ा बताता चलता है एक दूसरे आलोचक हुए रामविलास सर्मा के अलावा नंद दुलारे बाजपेई जिन्हों ने प्रेम चंद परसर उनीस सो त्रेपन में 1953 में किताब लिखी थी उस किताब का नाम था प्रेम चंद एक साहितिक दिवेचन इस पुस्तक में नंद दुलारे बाजपेई ने प्रेम चंद को मानवताबादी सेवा धर्म के आधार पर दिखाया कि प्रेम चंद को समझने के लिए उन्होंने लिखा कि जैसे आचारे राम चंद शुक्र में लोक धर्म या लोक मंगल की बात की है उसी तरह प्रेम चंद ने अपने सेवा धर्म या निस्काम कर्म योग का गंभीर दार्सनिक दिवेचन नहीं किया है प्रेम चंद की इस तथा का थित कमी के अधार प्रनंग दुलारि बाज़ी बताते हैं कि प्रेम चंद की बर्नंचंता पाठकों को तो भाव में बहा ले जाती है पर चित्रन के अभाव में व्यक्ति को उसकी गहरी प्रहचान में नहीं बहा पाती बोरी पाठक में करोना का संचार करता है पर इस भाव संचार के पीछे बुद्धी के रिसम की दोडी भी हो तो भाव संचार दिगंत गाम पेंग मार सकता है तो ये नंदुदुदुदुदारे बाजपई का अबिवेचन है ये मैंने आपको बताया और उन्होंने एक बात और कही गोदान के नागरिक और ग्रानूइन पात्र एक बड़े मकान के दो खंडों में रहने वाले जो परिवार के समान है जिनका एक दूसरे के जीवन करम से बहुत कम संपर्ट है ये तभी कभी आते जाते मिल लेते हैं पर कभी किसी बात पर जग्रा भी कर लेते हैं परन्तु ना तो उनके मिलने में और ना उनके जग्रे में ही कोई ऐसा संब्द स्थापित होता है जिसे स्थाई कहा जा सके या आज भी एक बड़ी टिपपन है कि देश में किसानों का अंदोलन चल रहा है और किसानों से ये पुछा ही नहीं गया ना पुछा ही जाता है कि जो कानून बना जा रहा है या जो कानून बना है वो उनके अगर हित में है तो किस तरह से हित में है और अगर हित में नहीं है तो उसको बनाने वालों ने ध्यान क्यों नहीं रखा इसका एक मात्र कारण ये है कि जो सहरी जीवन है और जो ग्रामी जीवन है इन दोनों जीवन के बारे में दोनों को कम जानकारी है और दोनों के जीवन स्वाद नहीं है, डैलोग नहीं है इसी लिए जो लोग ये आकड़ा जारी करते हैं कि प्रती दिन 37 रुपीज में या 27 रुपीज में या 32 रुपीज में जो अलग-अलग आकड़े आते हैं कि भारत के आदमी गुजारा कर सकता है वो जो कि ऐसा आदमी ये कानुन बनाता है और ये आकड़े जारी करता है जो कि कम से कम 30-35 लाख के तो टोयलेट को यूज करता है इतने महले टोयलेट को और वो आदमी बताता है बैठ करके एसी में 32 रूपीज में आप पूरी फैमिली के साथ पूरे एक दिन का गुजारा करता है हम आप जानते हैं कि 32 रूपीज में एक आदमी एक टाइम का ब्रेटफास्ट देने करता है प्रीम चंद के इस गानुए जीवन को जो कथा है और इसमें जो यह आया है इसी तरह से नंदुलारे वाजपई ने वियद्यंद किया है कि दोनों को इसमें है लेकिन दोनों का था लेकिन दोनों का दोनों से संबाद नहीं है दोनों एक दूसरे के बारे में बहुत कम जानते हैं इसलिए दोनों को एक जगह होने के बावजूर एक दूसरे के बारे में पता नहीं चलता है इंद्रनाथ मदान एक अलोचक हुए उन्होंने लिखा है कि बोदान में जो नगर कथा है इसका अभिन अंग नहीं है बाहर की चीज़ मेल है जिसे धोया जा सकता है और आसानी से इसको उपन्यास से बाहर निकाला जा सकता है और अपनी इस मानिता के साथ उन्होंने नंद दुलारी मान जो बाज़ती ने कहा उनकी मानिता को दोहराया उसी चीज़ को सपोर्ट किया लेकिन बाग में इंद्रनाथ मदान ने यह माना कि उनका वक्त अतिरंजित है जानी उन्होंने ओवर रियक्ट किया और भूल सुधार करते हुए बाज़ में उनकी जोड़ा कि देहात और सहर की कथा एक दूसरे का पूरक है और उपन्यास की संग्रचना के मूल में है यानि उपन्यासकार का उद्दिस ये है कि अगर सिर्फ ग्रामी जीवन की कथा बताते तो आपको उस समय का जो सहरी समाज था जो अर्बन क जो गाउं के लोग थे जो रूरल सोसाइटी थी उनहीं के बारे में खाली पता चलता तो प्रियंचन ने रूरल और अर्बन जोनों सुसाइटी के यानिति को उस उपन्यास में दिखाया है और उसका उद्दिस ये है उस टिकेड का उस समय का जो टोनों समाच ता उसको लेकर उन्होंने लिखा है गोदान को लेकर के गोदान imagination and reality इसमें वो लिखती है कि गोदान उपन्यास में जो तीसरे दसक के मार्कसबाद और उसकी दिरुधावासी इस्तिती है उसको गोबर के चरितर में देखा जा सकता है गुँभर का चरित्र यानी जो होरी का बेटा उपन्यास में पाठक की सहानु भूती जड़ और स्रेनी बद्दसमाज को खत्म करने के बात करने वाले बिद्रोही चरित्र गुँभर के पक्ष में नहीं जाती है वा जाती है कि इसके पक्ष में तो बाढ़ गिये नियती और मरजाज की रक्षा करने वाले उसके किता होरी के पक्ष नियनक्षी मुखर जी के अनुसार प्रेम चंद खन्ना जैसे पातर का निर्मान करते हैं और उसके चरित दोरा यह बताते हैं कि कैसे पूंजी एक मनस्थ को अमानवी यह बना देती काफ़न जो है वो इसी सिक्के का दूसरा पहलू है कि अमानवियता पूंजी दोरा ही नहीं बरन इसके बतान अभाव में पैदा हो सकती है और उनका मानना है कि बेलारी गाउं सिमरी और बेलारी दोगाओं का चित्रत है बेलारी गौः और हौरी के परिवार के चारो और घूं की जो कथा है लिए उन सहर की मंदलियों और गोश्टियों के इर्दिज़ घूं की जो मेहता और मालती की कथा है उसके भीच रियलिटी यानि वास्तरिटा और कल्पना का अंतर है मतलब उपन्यास में और दंक कथा में जिस तरह का अंकर होता है राय सहाब और होरी के चित्रत बारा काफी हद तक उन्होंने बताने की कोशिश की है कि अलग-अलग जो आर्थिक स्तर है उनके कारण सामाजी व्यवस्था के दो पक्ष है तो मेनक्षी मुखर्टी का ये कहना है फिर गोपाल रहे कि एक किताब है गोदान नया परिप्रेविच उसमें उन्होंने सेक्सपियर का जो किताब है सेक्सपियर की मेच्वेत और गोदान इसमें उन्होंने कुलना करते हैं बताया कि गोदान जो है वो भी एक महत्वा कांशा की ट्रेजडी है नयकवेत को राज्य की सत्ता और सत्ता की महत्वा कांशा है यानि वो सत्ता चाहता है और होरी को गाय की उनका यह भी मानना है वेज़ गुपाल रैका कि प्रियम्चंद ब्रम्चरि के गांधी वाजी आदर्स को स्विकार करके ही कि इस तरी पुरुस को मित्र के रूप में जीवन बिताने की बात कहते हैं जो आदर्स रूप में जितनी मुल्यमान है मानविय यथार्थ के रूप में इतनी मुल्यमान नहीं है यह किसके संदर में है कि मिश्टर महता और मिसमाल्टी यह दोनों मित्र होने के बावजूद अंत में यह तै करते हैं कि वो साधी नहीं करेंगे उसकी और उनका इसारा है फिर मधुरेश ने भी लिखा है इस उपन्यास पर फिजय देव नारायन साही ने लिखा है सिमकुमार मिस्र गोदान हमारा समय और हम के सिर्सक से उन्होंने लेक लिखा है और इसमें उन्होंने लिखा है कि गोदान ढहते हुए सामन्त बाद और उभरते हुए फुन्जी बाद का आक्षान है गोदान महाजनी तुस्चक्र मुठासे किसान की मज़दूर बनने की जिए प्रत्रिया है उसका जीवित दस्तावेज है यह मनुस्य की अपराजय जिजिविशा और संगर्स छंता की अद्भुत गाता है यह एक यातना में जिन्दगी से उबरने की छटपताहत और उससे उबर ना पाने की जो पुरस्ता है उसकी करुण कहानी कहता है इस उपन्यास में परंपरा से सताई जा रही औरत की मुप्ती की आवाज है और इसके अलाबा उन्होंने कहा की सोशन की मसीन पहले से अधित गहातक और धारदार हो गई है इस पर प्रेम चंद का ज्यादा जोर है एक आखरी बात इसमें मैं जोर के इस कलास को खत्म करता हूँ सारह पांट से सारह चे का टाइम था सारह चे होने जा रहा है तो आपके प्रस्न भी में जामिकत करने है गलित विचारक हुए डॉक्टर धर्मबीर डॉक्टर धर्मबीर ने प्रेम चंद पर गलित त्रिस्टी कॉन से दो किताब लिए उनकी एक किताब का नाम है पहली किताब का प्रेम चंद सामंत का मुंसी और प्रेम चंद की नीली आखें इसमें उनका मानना है कि गाउं में दलित इस्तियों का सवर्म पुरुसों द्वारा जोन सुसन की बात प्रेमचंद गोदान में माता दीन और सिलिया के संदर्ब में उठाते हैं इसके अलाबा उनकी कहानी है बोडम, घास वाली, मेरी पहनी रचना आदी इसमें उन्हों ने बताया है कि प्रेमचंद स्वयन जार कर्म में समलिप थे इसलिए उनसे इस समस्या पर लिखने की उमेद बेमानी है और उए दोहराते हैं कि प्रेमचंद गलितों के धिरोधी ते वे सामन्त के मुंसी थे और प्रेंचंद हिंदू कौम की खास राजनीती के पतिन भी जब की ये लुम्साही के कार है तो ये तमाम आलोचकों के साथ साथ हमने आपको डॉक्टर धर्णबीर की क्या राय है वो भी बताईए और इस उपन्यास के बारे में हमने बात की कल इसी समय सारह पांच बज़े की क्लास में हम बात करेंगे राग दरवारी जो स्रीलाल सोकुल का उपन्यास है उस पर और फिर दो और जो क्लास है उसमें चार कहांदिव पर एक क्लास में और चार कहांदिव पर दूसरी क्लास में. यानि कि आठ कहांदिव पर हमें 보면 करता है. अभी जो आज हमने बात की इस पर अगर आपका प्रस्न हो तो बताए. प्रस्न आजनित हैं, पूछे. जी नवेका कुछ पच्छे रभी कभ्या जी नहीं सब कुछ पच्छ है इस क्लियर सर क्लियर है एसरे तो जी कल इसी समय आप लोग प्लास प्लास के सारे पांच बजे और सारे पांच से सारे च्छे के बीच में हमारी बात चीदो जी आप पीशे आवर एक बार दोहराएंगे कल आप क्या पढ़ाने जा रहे हैं कल में पढ़ाऊंगा स्रीडाल सुक्ल का उपन्यास है राग दर्वारी जी ओक नोट इसस तेंक यूए इसा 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 सौर्ट स्टोरी नहीं उपन्यास है राग दर्वारी अपन्यास है तो आज इसा थैंक यूज अप्याज है इसा सर रावी सर कुछ बताना चेहते हैं मैं को पर रही है रावी जी बताईए रवी जी बताईए जी डालिक्ति चिंदन गौदान सारां से पीदिफ इस पासबल पर यह तो गिवस इस ना अगले बंदी टेक्स्ट्पूक जी अगले साल देर्वस्टाव इस तो आपकी आपाज थोड़ा कट-कट के आ रही है तो आप चाहें तो अपना जो प्रस्ण है जो क्वेश्चन है वो शौट में बताईए या लिख के बताईए वोट इस वो क्वेश्चन दलित चिंदन का सारांस में बताया कि जो उसमें एक पात्र है माता दिन और एक लड़की है सिलिया सिलिया जो है वो सिलियूल कास्ट है और जो माता दिन है वो ब्रामोर है सिलिया में और माता दिन में प्रेम है और संबंद है दोनों में तो यह ही एक उसमें आया है गोदान वजिक्र इसके अलावा इसमें सारांस कहिए या पुरा फैलाओ कहिए इसके अलावा और कोई दलित द्रिस से नहीं है इसे पर जाए इसे क्लियर गोरी का फैमिली दलित परिवार है होरी का जो फैमिली है वो दलित परिवार नहीं है वो ओबीसी है कुर्मी जाती का है जो उत्तर प्रेश में होते हैं उसलिए उसका नाम होरी महतो है ठीक है देनिवाद जी और कोई सवार और कोई सवाल हो तो बताईए जिस ओपन यास में बोलिये बोलिये गोदान में दलित चिंदन से क्या मुराद है क्याया टिर्ख टुटट चिंदन वुदान में गोदान में गोदान में दलित चिंदन थान फोर चिंदन । काटalis कार कि अपर्ड़कर ए स्थलिए कर ठीन कर एंझ नस्था इंध फैंट भी तो ज्हें आफ इप एंट एंधित परेंकर एंगर इंट्ट इंद गार्म एंटैंटर एंटर्टेंट कास्ट गारिय। है इंट ल्मन लीडिया इंट ज्ट गॉट्ट काटैंट ऑ्रींटर्ट तो इसमें क्या है कि एक बार यह होता है कि माता दीन डिसाइड करता है दे विल नोट मैरी तू माता सिल्या तो कि उसका जो कास्ट है ब्राह्मन जो है उसको आप जादी आप इसके बाहर कर देगा यानि उसका सोसल बैक आउट कर देगा तो उसमें जो उसके सिब्यूल कास्ट जो सिल्या का जो फिमेल करेक्टर है उसके घर के लोग आते हैं और नॉन्वेज नहीं खाता है तो इसलिए उसके मूँव में नॉन्वेज डालके कहते हैं कि तू हमको ब्राम्वन तू नहीं बना सकता लेकिन हम तुमको चमार जरूर बना सकते हैं और वो उसके साथ करता है यह चीज को उसमें है यह आप इसको इलिबोरेट करते हुए एक बड़ा सा राइट अप लिख सकते हैं और मैं देख रहा हूं कई लोग जोड़े हुए हैं और किसी का सवाम हुए देनिवाद जी पूजा मुरली संथिल राजी स्वाती विजियन आप लोगा कोई सवाल तनिशा नहीं तो आज की कख्षा को यहीं विरामबे यहीं समाप करें ठीक है धन्यवाद आप लोगों का कल फिर जुड़ेंगे हम लोगों तेंक यू सर्थ ठान्यवाद जी एंदे आप लोगों की झाल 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 नमस्कार सबील नमस्कार मैं दॉक्र प्रमोज को अपरत काले के शिर जाले से चुड़ा और अभी मुझे पता नहीं कि अभी क्लास शुरूर करने का समय आ रिया पंकर जी नमस्कार आपकी आवास नहीं आ रही है म्यूट है नमस्कार आपकी बारी के बाद अभी हमारी बारी है आपका हो गया क्या और कुछ बाकि रह गया आपकी बाकी नहीं रहा मैंने सोचा आपको नमस्कार कर लूँ और कक्छा को समाथ ने आप नमस्कार कर दीजिए पिरसकार मत कीजिए नमस्कार आपको नमस्कार नमस्कार आपने आपने बड़ा पुरसकार होता है अच्छी ठीक है नमस्कार मित्रों नमस्कार सभी को लगता है की जी नमस्कार नमस्कार बारे लोग दिखाई दे रहे हैं आप लोग तोड़ा एक वास्त के या एक शब्द में अपना थोड़ा सा परिशे दीजिए ताकि मैं शुरू करपाऊ एक स्टार्टिंग मिल जाए और मुझे पता नहीं अभी स शतम हो गया है या आज क्या हुआ है क्या हाल-काल अभी चला है दो मिट कोई मुझे बता दे गया सब्सक्राइब पिछले क्लास का विश्य में बतां जी यह बताई है जी पिछले क्लस में काता साहिर ती प्रेंचान की गोदान के बारे में बाचित किये थे? अच्छा, ठीक है. हलो? जी, बुलेए? उस पन्यास के बारे में, हलो? आ, काव्या. एस, सर्थ. बुलेए? आप जैसे यहां सो बारे लोग दीख रहे हैं आप दो मिनिट में अपना थोड़ा सा आप लोग क्या कर रहे हैं आप विज्यारती है या कुछ नौकरी कर रहे हैं आप जोड़ा सा एक दो-तिन मिनट में पैसे देजिएगा ताकि मुझे भी आइडिया मिल जई आप से क्यासे में बात कर दो आप आप जी जी मेरे नम काबिया है चेन्या जी मेरे नम काबिया है मैं चन्नाई से हूं हां लेह लिदि अध्याभी का हूं जी अच्छे काहां जी होजो औहाँ से थैंक य। नमस्टे जी नमस्ते जी मैं हुम प्रभावदी मैं नई वेली में रखती हुं मैं हिंदी अधिया बखुँ जी से टेंट तक मैं क्लासर रहे हुँ जी नाम गीता गीता कि आप एक एक बाद जोन किया है अरे कि ऐसक्षि नकित वीए के बास Gulf ध्यान किया किए है कि यह यूरी बटर रही और और जोन Ugh जी मैं आचारीय स्कूल में काम कर रही हूं आत्या बैच्छे अब बार रही हूं आच्छे ठीक है नमस्ती जी नमस्ते मैं बाव्या हूं मैं क्वाइमेतु से तक्तिक हूं मैं बीए ग्राजवेट हूं अब में हिंदी फर्स्ट यर पड़ती है आच्छे एक यह थी है आज हां अगरराण सवाथी अच्छे जी बुलें सवाथी कहां से नहीं है करला कर दा दा आच अच्छा ठीक है करला कहा है अब इसके बाद देने कर देगे है ठीक है नमस्ते जी मेरा नम राजी है तिरपूर से तिरपूर मेरा देगा क्या कर रहे है में गर में क्लास, हिंदी क्लास सिखाते हूं तिरपूर से तो के धन्यवाद पेर नमस्ते जी मेरा नम पूजया और मैं कन्यो कुमारी मुझा हूँ हाँ कन्यो कुमारी से अब में थे चैटनियो कुमारी से जी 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 क्या कर रहे है मैं हाउस्वाइफ हूँ अच्छे भी में हाउस्वाइफ हूँ अब ये थे चैटनियो नमस्ते जी मैन आणाम रवुचंदर हूँ है जी मैं पांट चिरवई रवटी हूँ आच्छा आग अगाएवाट निम्षा है अब ओन्लेंग क्लास कर चल रहे हूं यहां कर रहा है क्रा इधर किस जगह थे कंडूर कर लगानर कहा का वै के आपको पता माही हो être इजे वह में इता है आपने बीज से किया है? बीजे में महात्मा गंदी गर्मध कोलेज जुटते. जुटते. कि अभी में बहुत ही असमंजस में पड़ा हुआ हूँ कि आप कहां से शुरू करें बहुत बड़ा विशे हैं मेरे लिए आपके पास ताइंडेबल होगा शायद कि आप जानते ही हैं कि हमारे लिए जो विशे हैं आजनी करता आजनी करता पर मुझे बोलना है और आप आवास तीक तरह से आ रही हैं जी हां सुनाई दे रहा है इस क्लियर से आप देखिए आपके लिए कोई कड़ना यह है बीच में आवास कट रहे हैं तो बीच में आप इंडर्फियर कर सकते हैं और आप जब भी चाहें इ आपको बताना वाला हूं कि मेरे लिए जो प्रेपर रखा है वो आधुनिक कविता है आधुनिक कविता है उसमें अपने सिलवस में देखा होगा कि निराला जैशे के प्रसाद निराला का एक कावे संगिलन है क्या नाम है राग मिराग आपके पास किताब है आप सभी के पास जी हाँ आप देखिए राग मिराग है रेक्षिन के प्रसाद का कावे महा कावे क्या बोई रही है साकेत से ही है एक मिनिट साकेत काम यानी राग उर्वश्री की तृतियांग आगे है आप देखिए राग विराग निराला का एक कावे संगिलन है कामा यानी जैश्री के प्रसाद का महा कावे है और रुवश्री रामदारी सिंग दिनकर का महा कावे है फिर साकेत आप जानते हैं कि साकेत माई दिलीचन गुप्त का महा कावे है और फिर अगे की कविता है और मुक्तिबोद की कविता है असर दरसल आप देखिए बहुत बड़ा विश्री है और एक कवी पर बोलने में एक कविता पर बोलने में बहुत समय लगता है और मेरा प्रयास होगा कि आपको जीतना मैक्सिमा हम कम्रेशित कर पाएंगे कर पाएंगे यह मेरा प्रयास रहेगा और आप लोगों को कोई भी दिक्कत होती है कोई भी करणा ही होती है तो आपको मुझे सूजित करना है ठीक है जी जरूर यह आप जानते हैं हिंदी का जो आधनिक कावी शुरू हता है भारतेंदु यूग से शुरू हता है हिंदी का आधनिक काल और आधनिक कावी दोनों यह भारतेंदु यूग कि देना है पोड़ा तब तक हम देख रहे थे भारतेंदु यूग के पहले कौन सा काल है रीतिकाल है रीतिकाल के बाद जैसे अटाइरसों पचास अटाइरसों पचास के बाद लगवग आधनिक काल शुरू हता है पौर जैसे काल का यूग का समारब होता है और हम देखते हैं सभी से लेकर आधनिक कविता की भी दुजात होती है और भारतेंद यूग में येसे बहुत सारी कभी रहे हैं और भारतेंद यूग खोद नाटाकार और कभी भी रहे हैं अधिकतर उसमें की कविताये ब्रेद वाशाय में लिखी जा रही थी और वाइसेंद यूग के बाद आप जानते हैं अपने पड़ा होगा कि दिवेद यूग दिवेद यूग का समय आता है दिवेद यूग का पूरानन क्या है दिवेदी कौन है महावियर प्रसाद दिवेदी महावियर प्रसाद दिवेदी के नाम पर पूर्या यूग उन्होंने जैसे बारतेंद उने पूरे एक समय को समाज को प्रभावत किया साहित्य को प्रभावत किया इसलिए उनके नाम पर पूर्या यूग खड़ा हो जैसे आपने अभी सुनाओगा प्रैमचंद यानि प्रैम्चंद नामक महान कधागार के उपन्यासकार के नाम पर एक पूरा यूग ही खड़ा जुआ उसी तरह आप लोग देखेंगे कि ये क्या है दिवेदी उर्गर दिवेदी ने एक यूग नर्मान का कारिय किया है और दिवेदी के बाद आप जानते हैं कि याने लगबड उन्नी सव तक का जो समय है 1850 से लेकर उन्नी सव तक का जो समय है भारतेष दिव यूग कहा जाता है विशेशकर सामराजवाद के खिलाफ उपनिवेशि आप जानते हैं कि अंग्रेशी शासन चल रहा था और अंग्रेशी शासन के खिलाब की आवास को बिलंग करने का रयास बार्चेंजु ने किया है इसलिए बार्चेंजु ने अपनी कवजा में या अपने सुना होगा भार्च गुर्देशा जैसे नाटक बार्चेंजु ने लिखा है या अंधिर नगरी जेसे प्राइसन के माधिन से और बहुत सारी कवजाओं नाटकों के माधिन से भारतेजुने देरसल हमारे समय को, हमारे समाज को, हमारी जनता को सही दिशान दरदेश देने का रयास या है को आप देखेंगे की भारतेंदुने उसी समय जैसे उन्नी साव से लेकर, 80-50 से लेकर, लेखवक पाइपते साल की उम्मृ में उन्नोंने बारतेंदु की मृत्य होती है, 1885 में, 80-50 में, अब ओर भारतेंदुने इतने 25 साल की उम्मर में पूरे साहित जगत को पर भारत प्याएँ, आवः सब मिलकर रोवः भारत भाई, अहां भारत दोरधशा न देखेंगे, भारतेंदुने उस समय आपन किया है, यानि आवः सब मिलकर रोवः भारत भाई, क्यानि कि कभी से मिलकर रोने के लिए इस पर रोने के लिए भारत के दुर दशा या भारत की जो देने दशा है उसी से भार में के लिए बता रहे हैं और उसके बाद आप देखें कि मैं उस पर विसाल से नहीं जाओंगा कि हमारा तो से लबस है आप लिखें उसके बाद जिवेजीवग आता है जिवेजीवग में इशर्षकर महार्पसाद जिवेजी ने एक प्रगार से पाउरानी की जिवरतों को आधार बनाते हुए अगता सभी अजनागरू को प्रेजिट किया है और इस प्रगार आप देखेंगे मेरी आवाज आ रही है है एलो जी हाँ जी हाँ जी हाँ बीस में मुझे लगा की कट गी है नेटवर्क अचा ठीक है ना खट ने कटी ने यह ना आवाज अज है एक आवाज क्लियर जी अचाने वाज ऑब ज्येसे अंठ के लिए ऑई जियेसे कभी यारां शन्युक जोप्त जैसे कभी उसी समय के कभी है, हर्योज जैसे कभी, यानि खडी बोली हिंदी का प्रदम महा कावि, महा कभी पने का अश्रिक, अयोज जा सेंग उबाद्या हर्योज को क्राफता है, हर्योज का प्रिय प्रवास, खडी बोली का प्रदम महा कावि माना जाता है, और साकेद जो है, साकेद, आप जांट रहे हैं साकेद किसको केंदर करके लिखा गया काविया है कौन बता सकता है आप ये शोदरा ये शोदरा नहीं है अब देखिए माईदी शर्म गुथ ने शोदरा नामत कावी ही लिखा अलग से पूर्मिला आप देखिए एक गर्म सामी यह है कि पूर्मिला वे चाथ के लिए आप देखिए लक्षमिगा पत्नी पूर्मिला लेक्षमन की पत्नी पूर्मिला है यह गर्मिला अरग से आपकु अब धीए जाथ का नवांसर वासम अग्या कि इसका मतलब यह दिया है कि साकेज के केंदर में उर्मला एक जयलत हैं वंकि असलने माईदिलिशन गुप्त ने उपेग्शत पात्रों पर लिखा रगाएं उपेग्शत पात्र एशोदरा विष्नम्रिया या इस तरह के उर्मला जेछे बात्र है अनी पर उनिने इसलिए लिखा है कि तिससे प्रव्रणाम मिले है, महवेद्कृसादी दिवेजी से, उनको पेच्शत पात्रों पर लिखने के लिए महावत पसाद डिवेजी को कहां से प्रयरणाम लिए है रिवींदरनाथ तागोर ने तावेर उपेच्छदाण नामक निबंद लिखा वो उसी से प्रेजिस होकर हमारे डिवेजी ने महावत पसाद डिवेजी ने कभियों की पूर्मिला विशे के उधासे नदां नामक निभन्द लिखा इस निभन्द से प्रेरना पाकर पुरानों के अभिशब्त और उपेशत पात्रों पर लिखने का प्रयास किया है। अब देखेंगे साक्यद असल में पूर्मला केंद्रत काम में है। कोई कभी बन जाए सहज संभावया। साक्यद के प्रयंदम में दो पंक्तियां लिखी है। तुमारा प्रत ही स्वयम कावया है। कोई कभी बन जाए सहज संभावया। यानि तुमारा प्रत है। यानि राम भक्ती में माई दिलिशन गुप्त आकंड डूब कर वैशनो भक्त कभी है। कौन बता सकता गवरी। ताके थे शब्द कारत क्या। तावया। ताके थे शब्द कारत क्या। जी। हां। हलो। जी विराही वार्ना नको सकता है। नहीं। नहीं। ताके आप भी बात करें। आप लोग भी वीच वीच वीचे में खुद ऐसा शूनियमे में बात कर रहा ह। यह ओनलें रहे। आप देख रहे हैं मेरी भी विवश्दा है जैसे हमारे सामने जो ओडियमें बात हैं ओडियमे के सामने बोलना और अकेले अकेले ऐसे बोलता ह। इसलिए आप लोग भी कुछे मेरे साथ द्राद कर देखें। कि नहीं नहीं पड़ती है नहीं ठीक है। प्ड़त नहीं है आप कुछ भी बोलसके हैं ताकेद शब्दकारत है आयोधिया, ताकेद शब्दकारत आयोधिया है, आयोधिया है, ठीक है, और आप देखे, मैदली शर्गुप्ते, राम भक्ती में आकंद दूब कर, ताकेद महाखा में लिखाने, और इसमें, जैसे मैंने बताया है, राम तुमारा बृत ही स्वयम कवी बन जाइ, स्वयम काविया है, तुमारा बृत ही, खोना आप दूब काविया है, अगर कोई खुद कवी बन जाता है, क्योंकि में कोद अभी बन गया महा कबी बन गया कि इस कोई नैच्वरल सहाइज संभागे यह मैं दिशन कुपतने बता है लेकन उन्होंने गेच आवारा थीवी प्रोग्राम होता है वसी तरे एक सर्गे पूरा को रेडिकेट करका नहीं सर्गे रेडिकेट तो पूर्मुला पूर्मुला के विरह को पूर्मुला के दुख को पूर्मुला के आसुओ को भाव भाशा वाणी तेने का प्रयास मैं दिल्शन कुपतना है यह उसकी खास्यता है यहनी जिस तरे पुर्यानों से हाश्यक्रत मार्जनलेस् अब आधिकल लिट्राटर में बताता है कि सबालतन जो भी मार्जनलेस्ट है आशेक्रत है वैदी धीपर जिनको धकेला गया है जो मेंस्ट्रेंस है वंच्यत है उनी की आवास पूर्ट को वाइस ऑफ दी बोइसलस या वाइस उफ्ट दी वाइसलस ता मैंञें शर्मुत है वाइस और में वाइसलस बनने का प्रयास्याव आप में देखेंगे जैसे मैं पिसासरों पर भी तिर जाओंगा अब देखिए जैसे दिवेद्यूग है दिवेद्यूग के बाद उन्य सव से लेकर उन्य सव अठारे तक का समय उन्य सव अठारे तक का समय विवेदियुक का समय मना जाता हूँ खडी बुली का पलवन पीव में होता हूँ खडी बुली पलविद होती है खुष्पद होती है और खडी बुली का ही खडी खहता है और उसके बाद कौन सा युगाता है पूजा इवेदियुक के बाद कौन सा युगाता है कौन सा युगाता है खडी दिवेदियुक के बाद कौन सा युगाता है पॉर्मॉला मुर्थी अभी अभी आई है फॉर्मॉला आप बता सकते हैं दिवेदियुक के बाद कौन सा युगाता है चायवाद युगाता है आपके लिए बहुत परिज़द युग है दिवेदियुक के बाद चायवाद युग है आप लोग परिज़द है कि चायवाद के चार शेवशस्त कभी है कौन-कौन है भव्या जी चायवाद के चेवशस्त कभी कौन-कौन है चायवाद में जी जी महादेवरमा तिक है तिर आओ दिनकर भी दिर कर नहीं है अब देखिए जैसे चायवाद यूग अपने आपे हिंदी साहित में आद्मी हिंदी करदा में तोर्नयूग माना जाता है यह इसके आप परिच्दे भूल गिरेहिं चार स्तंब चार कभी बहुत मशुर कभी है बाला जी आप जाते हैं हाँ जैस आंकर प्रताजी जैसा के प्रतार तूर्य गांत रिपादी निजाला अ है सु मित्रान जार्ण परतार प्रतार है महादेवी वर्मा बहुत बढ़ी है अब कि यादे आप इसार तरह सा हो गई है लेकिन चायबाद के जो इस प्रगाल से यह परचाप महर लगाया है वो बाइदिलिशत गुट्ट नहीं है जैशिकर पसाथ तुरिगांस्ति पाड़ी निराला सुमित्रांदन बन और महादेवी वर्माद एक मिनट रहे हैं एक मिनट रहे हैं पील दो पाड़ी आप लगाया है उडान कर था पड़ी नहीं है वर्माद रहे हैं छुटन के दिलिशत गुट्ट बन के जैसे चायबाद दिल गई हैं आप देखें 1978 से लेकर 1936 का समय है लेकिन आएप जांती है 1921 में चायवाद का पहला कावज संगलन प्रकाश दिए ठोटा इसका नाम है जर्ण है जर्णा नम कावेश भरॉआफ 1918 में प्रकाश दिए ठोटा 1918 जर्णा जैसें के प्रसांद का तावर से यह और चायावाद की सबसे बड़ी मस्तर प्रीश किरदी इसे हम कामाईनी कहता है हैं वो प्रगाशद होती है प्रगाशद होती है 1936 में गौदान उपन्यास प्रगाशद होता है 1936 में इतली वो चायवाद का जो अंतिम वर्ष है बहुत मैंतर हो चायवाद का अंतिम वर्ष बहुत मैंतर परना है और चायवादी यूग जेसे 1918 से लेकर 1936 तका समय है फिर भी चायवादी पुरवर्ट्याम इसके प्रहले भी जिखाई देते हैं 1916 में एक कामईटा प्रगाशद होती है उसका नाम है जोही की कली किसकी है आवाज नहीं आ रहे हैं आवाज नहीं आ रहे हैं अवाज नहीं है आवाज नहीं है आवाज आ रहे हैं डिखीने बताए हैं आवाज नहीं आ रहे हैं हुआ हुआ हमें सुनाई दे रहा है अब देखिए मैं जो बता रहा था नैंटीन से लेकर 1936 का समय चायवादी यूगा है इसमें आमारे लिए पढ़ने के लिए निराला की कविदें प्रसाथ की कविदा है और आपको याँ जी बुलियें उसे कब तक जी चायवादा नाइटीन एटीन से लेकर 1936 ठीक है जी ठीक है और आप देखेंगे लेकिन निराला की बहुत शर्चित कविदा जुही की कली प् हुआ है उन्यसाव सवला हमें दिराला की बहुत शर्चित कविदा प्रकाशित हो कि वर आप देखेंगे कि ये जो हिंदी कविदा की जो विठा स्यात्रा में बता रहा था बहुत संग्षेव में कि उसके बाद इनाइटीन दाइटीन से प्रगदीवाद का प्राजम होता ह प्रगदिवाद का प्राजम होता है प्रगदिशील लेखक संग की सावना होती है और प्रगदिशील लेखक संग का प्रदम अधिवेशन लिखनों में वता है प्रगदिशील लेखक संग की स्तावना के साथ हिंदी में प्रगदिवाद नामकाविधारा प्राइर बहुती है मार्कस्वादी दर्शनों के आधार पर शुरू ही एक खाविधा रहा है इसका इन्दी में 1936 से लेकर 1943 तक 1943 तक 1943 तक कोंसा अंदोलन चलता है कुंसा अंदोलन है 1936 से प्रगदिवाद है प्रगदिवाद है और प्रगदिवाद के समय नाइटीन तक 1943 तक 1943 अब देखेंगे 1943 में इन्दी में यह बहुत बड़ी घड़ना होती है बहुत बड़ी घड़ना होती है उसका नाम है क्या नाम है नार शापतक सारस अपतक नामक नाव्यस अंखलन प्रकाश्यत होता है इसका संबादन किया है कि संबादन किया है अगे प्रगदान ही रांद वास्यान अगे अगे ने 1943 में सारसप्तर का संबदन किया है और इसके साथ इंदी कर्दा में एक नई धारा जूर जाती है उसका नाम है प्रयोगवादी कावे धारा सबतक्क परम्या में कीजा आपके लिए कभी युवे प्रस्ण आयेगा तरक सब्सक्राश के प्रकाशित अब वा यह कि अब वा कर पर गो कर दो अदि बता है तरह सब्त्र क्या प्रगाशन कभी हो नेजिन पूटे तरी इस है नेजिन फोटे तरी तर शुटे तरी कितने कभी है तरस अप्रगमें साथ कभी है ठीक है साथ कभी है साथ कभी है अगे ने किया है और इसमें साथ कभी कौन-कौन है मैं बताओ आप साथ कभी के नाम जाना चाहते हैं नेट जेसी पेरिशाव में प्रस्ण आता है बताना है कि नहीं साथ कभी के नाम जी बताए पहली बार कुछ कवियों को हमारे सामने रखा है या पार्टबूं के सामने उसमें एक कविय है अग्ये मुक्तिबोद नेमी चंदर जायन अग्ये मुक्तिबोद नेमी चंदर जायन भारत बोषन अगरवार इज्जा कुमार माथोर याम दिलाज शर्मा प्रभाकर माच्वे यह साथ कविय है यह साथ कविय सार सब्सक्र में शामल है अग्ये मुक्तिबोद नेमी चंदर जायन भारत बोषन अगरवार इज्जा कुमार माथोर याम दिलाज शर्मा प्रभाकर माच्वे अग्ये का अग्ये की अपने आपने मौलिक उद्भावना है अग्ये ने तर्सब्द प्रगाशक या उसी के साथ भी काहते हैं प्रयोग वाद माने एकस्पीर्मेंट होट एकस्पीरमेंट पोईट्री एकस्पीरमेंट प्रस्णाता है अंधि Yigrab okay करेज्ञ सब्सक्रीघ में कि इस तरह का प्रताता रुग रिछी सिंटी इलेक्टर्शिक पर हैं। दूसरा कर सा अब है कि थां वह कि दूसर थीर वाता है। दूसरे सब्देइल प्रकाशन होता है। 1951 1951 में दूसरा सब्सक्राइब का संबादन किया है अगेर ने दूसरा सब्सक्राइब किया लेकिन एक मिश्राइब जो भी इन जी कम्यों के इंडेडियूस किया है ये पहली बात काविश्यत्र में आ रहा है जैसे आपने देखा मुट्य बोद को अगेर ने इंटर्व्यूस किया है वो जैसे हिन्दी के बहुत हैस्यत्री कविए है और दूसरा सब्सक्राइब ने प्रकाश्यत्र लवता है और उसमें भी साथ कविए है उसमें भी साथ कविए है और 1951 में जब यह प्रकाश्च दवाका है उसके बाद हिंदी कविदा की प्रवर्ती में तोड़ी सी एक बदलाव आ जाते हैं मतलब हिंदी कविदा नांसे जाननेरे प्रयोगवाद योंगी प्रयोगवाद और नाई कविदा आपसमें मिली जूली प्रवर्तीया ओर 1951 यह प्रवर्ती आजाते हैं और दूसरा सप्ते के प्रगाशन के बाद, और खुद अगेन नहीं कविदा शब्द को एनॉंस किया था, 1952 में एक आगाश्वानी पतना, पतना रेडियो में, आगाश्वानी के एक टॉक में, एक वारता में अगेन नहीं बताया है, क्या प्रयववाद का समय नहीं कविदा कर समय आज़ता, और आप देखेंगे इस्तर है, प्रयववववाद नहीं कविदा शब्द की रूप में, और आप देखेंगे कह बाद, जूसरा सप्ते यह पाद है, तीसरा सप्त, प्रकाशह राता है, 1959, 1954 में तारा सब्ता है, उसका भी संबालदत किया है, हैं खुद अग्यें अग्यें 59 में तीसरा सब्तक संबादन किया और उसके 20 साल का उसमें भी साल के बाद सब्तक संबादन भी अग्यें किया है और उसमें भी साथ कभी रहे हैं सब्तक आप देखेंगे जिस सरंजी नहीं आ जाता है यह सब एकी प्रवर्थी को लेकर किलने वाले कि लिए लेकिन सब के बावजूद भी आप देखेंगे उस समय इस विजार से अमकालिंगे विजा है इन ये साथ के बाद साथोतिकार मत है नमक प्रॉर्थी रही है ढूमिल देसे कभी का नाम आपना सुना होगा लेकिन सब्तर के बाद साथ ये प्रवाजड से इतिहास बताने का प्रयास की मैंने याँ यह अभी तक का जैसे आधनिक काल शुरू होता है आधनिक काल से लेकर अब तक का इतिहास मैंने बहुत सम्झेव में आपके सामने रखा है उसी के अंदर गज़ हमारे सारे कोई जिन जिन कवीओं को हमें पढ़ना आ है इसारी कव्टाई पुछ पर जाती है और सब्दक परंब्रा बहुत महत्तों रहे हैं आधनिक काल के दिगास में और सब्दक परंब्रा में हर सब्दक में साथ साथ कवी जुड़े हुए हैं और उनका भी मैंने बहुत समचे में बता है और कुछ अगर आप जानना चाहते हैं मैं सोचता हूंगी अगर आप क्योंकी महम विशे पर एक एक कलता पर आ जाएंगे उसके पहले मैंने आपको इस ब्रोड आउटलेंड दे जिया है अगर या सप्तिकों के बारे में या सप्तिक क संवाद करें थोड़ा सा वारतालाब हम संवाद की प्रहंब्राग को बना रखेंगे यह अचा रहेगा कि अभी मेरे लिए समय दिया है कि 7.30 तक का समय है तो अधिक से अधिक 8 मिनिट बातिये हैं तो चाहिए तो मैं बोल सकता हूं या तो आपको अभी तक मैंने जो भारत अधिक से लेकर आज तक की जो काव्य परंब्रा है उसका सार सम्षेव आपको रसुल क्या है के सामने और इसी से जुड़कर कोई भी बिन्दू अगर आप आप कुछ कहना चाहेंगे तो मैं स्वागत करता हूं क्योंकि सवाद करना अच्छा रहेगा कि आपको मन में भी बहुत सारी शनवाय हो सकती है और आपको जैसे हम दूर दूर बैट कर आपस में बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा आपको संवाद करने के लिए मौका देना मेरा दाई तो है इसलिए आप लोगों का स्वागत करता हूं कि हम एक एक किताब पर जाएंगे उसके पहले मैंने ब्रोड आउप दे दिया है तो आपको अगर थोड़ा सा भी विस्तार अभी जो बाते मैंने बचा सारेंगे तो मैं बताओं बाप तो आपका पॉड़ा आपको आप मुझे साफ साफ बताएं आप कहां तक संतुष्त हैं कहां तक आपको कुछ नई बाते मिल गई हैं और आप किस तर एक चाहते हैं यह मुझे बता देगे आगे अमारे वार्णी क्लास है अगर आप कुछ मुझे अभी मुझे पर अगर आप चाहते हैं तो कोई भी मुझे पर अगर आप चाहते हैं इस के लिए कि आफरी की आप लोगी कुछ पूले सो भी ठीक है से लिए ये मुका है बोलने के लिए दूसरा आप को इसे बोलने मुवका हो कि देरी जैने इसने एक क्लास जाता है है उसवाहक मुछ बार णा बहुत है нес Systems प्रगदी बाद प्रगदी बाद नामक अंदोलन में है उसे हम कहते है प्रगदी बाद साहिए प्रगदी बाद प्रगदी बाद की इसके बाद प्रयोगवाद प्रगदी बाद के बाद क्योंकि तरी तरी तक कर जो समय है प्रगदी बाद की तरी तरी इंडिया तरी बाद 43 में जब अग्ये ने चाहरव सब्सक्राइब का प्रगशन किया तबनें उसमें थे आपको बताया है अग्ये चाहर अग्ये सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब उसके बाद 1951 में दूसरा सब्सक्राइब प्रकार्षद पता है और उसमें भी साथ कभी है आप चाहिए तो कभी सब्सक्राइब इसके बाद रगसे बाद और हाला वाद आप देखे जो में स्क्रीम में जो धारत से लिए है यह आभी यह जो हाला वाद हाला वाद और राष्ट्रिय काव धारा जर असल चायावाद के समारांतर चलिए है चायावाद के समय में ही चल रही थी और चायावाद हालाबाद के बाद में भी चल रही थी वह अलग धारा के रूप में जैसे आप जानते हैं हालाबाद प्रवर्तक अ हरिमांचराई बच्छला और राश्क्री में और काव धारा यहां रही है उसमें जितने भी धांट अपको लेकर जेश्वक्ती को लेकर लिखने वालें तव पुदाहरन के लिए रामदारी सिंग दिनकर, उबदरा कुमारी चवहान, मा कनलल सदरवेदी, या आलकृष्न शर्मा नभीन, ऐसे ऐसे बहुसरी कभी, बगवदी चरन वर्मा, ऐसे ऐसे कभी रहे हैं. ये सब राश्टे काविधारा की कभी हैं, लेकिन राश्टे काविधारा के लिए हमें एक समय नहीं रखा है, हालाबाद के लिए एक समय नहीं रखा है, क्योंकि वो रायवाद और पड़िदिवाद के समय ये घाराईम चल रही थी, अलग लोग से, लेकिन एक के बाद ये का ऋबसके सीमें और मिल्ता रहा था कर दिए तरouse के बाद इवद्योग से उसके बाद दिएट पर साट रिक वाद प्रयोग बाद प्रयोग बाहर सकती कर देंड मैं यह ओभेधिदों सबसे पहले आपका है जो आधनी काल जिसे शुपले की ने गजिकाल नाम दे दिया है जैसे आप जानते हैं कि नाइंडीन यानि समवद उन्निस सवर बताते हैं उसका मतलब 1850 है 1850 से हिंदी में आधनी काल शुरू हता है काविता के साथ कहानी नाटक उपन्यास इन सभी करेंबर शुरू होता है और आपको देखना है उन्निस सव या अठाज सव पचास से लेकर 1850 से लेकर 1900 उन्निस सव तका जो समय है वो भार्टेज यूगर है और उन्निस सव से लेकर 1908 उन्निस अठाज से लेकर 1908 उन्निस से लेकर 1908 उन्निस तका जो समय है वो भार्टेज यूगर और न्निस अठाज से लेकर 1936 तका समय है वो भार्टेज यूगर है और न्निस अठाज से लेकर 1943 तका समय है ये प्रगदिवाद का समय है और न्निस अठाज से लेकर 1931 तका जो समय है प्रयोगवाद का समय वो भार्टेज यूडर से लेकर लगबग 1960 उन्निस अठाज साठ तका समय नई करदा का समय रहा और साठ के बाद सब्सक्राइब का समय है साठों तरी करदा का समय रहा और समधी के बाद हम बताता हैं कि समकाली करदा का समय पूर समकाली करदा का मतलब यह नहीं है आज जो करदा लिखी जा रहे हैं सिर्फ बोख लेकिन 1970 से लेकर अब तक की करदा को हम समकाली करदा नाम से ही पुकारता है मुझे लगता है कि आपको जो हमारा जो मैजर आईडिया है वो आपके पास आया है वो साफ हुआ होगा यह मेरी धर्मा है और अगर आप किसी जो कॉमन मतलब जो आईडिया है मैंने बता है हालाओर राष्ट्र कावजारा दो प्रवर्टियां रही है वो समानांतर चली है शायवाद और रगटिवाद के उसी समय में यह जोनां प्रवर्टियां चली है उसको राष्ट्र का वेजारा आप जानते हैं आसाधी के पहले हमारे राष्री ये भाव को लेकर देश्र बक्ती को लेकर पैटिरो संद को लेकर राष्र काव धारा चली है लेकिन हालाबाज नमक्तव धारा है रिवाश्राय बच्छन ने उस कावेधार को चलाया है और उसमें विशेशकर मस्ती का कावे बताया जाता है यहने हाला एक प्रतीग है जब कोई शराव पिता है जब कोई हाला पिता है सब कुछ भूल जाता है और मदशाला में किसी प्रगार का बेदभाव नहीं है मदुशाला में बैदवाव, मदुशाला में सब पीकड़ है, सब पीने वाले है और उदर कोई अमेर है, गरीव है, कुछ नहीं देखा जाता है और कोई दुक नहीं है, कोई संदोर्श यहनी खुशी नहीं है सभी से परहे एक दुनिया का दिरमान होता है उसमें इसी प्रगार का जाती, घर्म, भैदवाव, अमीर गरीप, उजिदीद, या उच्छ जाती, निमने जाती, इसी प्रगार का भैदवाव इसलिए हालावाद नामा, जो कॉंसप्ट है, बहुत बड़ा कॉंसप्ट है उस पर हमारा दिल्कुल अधियन कम होता जाता है हमेशा, क्योंकि हमारे सिलिवस में अलावाद में कम रिखी जाती है लेकिन एक प्रगार से आशा की, उमीद की, तोक की कविता, अलावाद की कविता, ठीक है और मित्रों आप बताईए, कुछ अगर मैं आगे कुछ बोलूँ या अभी हमें समात करना है या अगर आपको कुछ पोछना है, तो अभी मैं तयार हूँ, आपका जो भी प्रस्न है, आपके सवालों का, आपकी शंगाहों का निवार्द करना में जाता हूँ आपके सब्सक्राइब करना में जाता है, आपके सब्सक्राइब करना में जाता हूँ या थी, मना समझ गया है, अध़ coy, आपके सब्सक्राइब करना में, प्रसकितों, निवार्च जिसों भी। दनीवत जी हमारा दूसरा कक्षा में हमारा क्या विवाद है मैं क्या है जी कल क्लास में किसके बारे में हमारा विचार इसी कर्दा के क्लास में क्लास में राग निराग के नाम किताब है राग मिराग निरालाग की कविता है कामेश संगलन है राग मिराग ठीक है ओके जो किज अ इसे बहुत सारी करता है लेकिन मैं कोशिश करूंगा इसे जोडने के लेक लेक एक छोर से दूसरे चोर तक जोडना बहुत कटन काम है तो निराला जेसे कविव पर ठीक है लेक्ट से इसे निराला को केंदर करके राग मिराग नामत जो किताब है इसे केंदर मेरेटर हम बात करेंगे, ठीक है? ठीक है, डनी माज़ी अभी हम विजार ले लेंगे हलो? हाँ बोले हैं सर कल साकेट के नवम सर्ग में एक बार में पढ़ती हूँ कुछ डौड से हैं तो मैं आप से क्लियर कर लूँ कल साकेट के नवम सर्ग बिल्कुल आपकी सभी शंगाव का स्वाजद है मैं यह बता रहा हूँ कि हमारे क्लास में प्रोब्लम क्या है इसका जो सिलबस है आपके लिए मिनिमुम बीस क्लास चाहिए लेकित चार क्लास में समयटना है और मैं कोशिश है करता हूं कि कल हम इसी मिराला का जो र्याव बीराग है उसी पर कैंदेद रखना चाहता है और साकेट को हम अगले क्लास में साकेट पर आजाएंगे कोशिश करेंगे कल अगर टाइब मिले तो साकेट पर आ जाओंगा मैं ठीक है अगर ताइम मिले तो साकेट पर भी आ जाओगा, नहीं तो इसी मिराला को, क्योंकि मेरे चाहता क्या है, जो भी यूँ पढ़ा था हूँ, उसे आप ठीक सरे से समझें, ये मेरी कोशिश होगी, ठीक है? आपकी सभी शंगाओं का सौगत है, ठीक है? अबी आगे तीन क्लास बागी है, इतने भी क्लास है, सभी क्लास में, हम आपकी शंगाओं का निवारंद करेंगे, और उसके बाद ही हम खतम करेंगे, ठीक है? दन्य वार्वार गुटनाइट शुकर आठ रही हम है डनेवार गूटनाइट अथ मुटनाइट कर रहे ऍमाीश भी करेंगे पार्षाल कोशिफिकर एथर्वुटनाइट रसे से स्थुकुटनाइख रहे थर्भी आपको खोच्या जाए, पारफ़ृड़ प्राईख़ू झाल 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 झाल